हलो फ्रेंड्स आज इस वीडियो के मादम से हम जानेंगे कि आखिर ब्रामन्ड की उत्पति कैसे हुई 15 बिलियन एर्स पहले युनिवर्स की उत्पति मानी जाती है इन पास्ट ऐसा माना जाता है कि युनिवर्स सघन और गर्म था पूरा युनिवर्स एक छोटे से बिंद के अंदर समाहित था और इसी से पूरे युनिवर्स का और जिन माना जाता है युनिवर्स के लारंगी कुस्तार के बाद युनिवर्स के जमने की प्रिक्रिया की सुरुवात हुई इसकी वज़े से सब एटॉमिक कड़ों की रचना हुई ये सब एटॉमिक कड़, एलेक्टरॉन, प्रोटरॉन और नूटरॉन से मिलकर बने हुए थे कड़ों की बहुलता के कारण बाद में हाइड्रोजन और उसके बाद हिलियम, लेथियम और अधर गैसेस का भी निर्माड पॉसिबल हुए इन्ही कड़ों के बाद में संगठित होने से स्टार्स, प्लैनेट्स का निर्माड पॉसिबल हुए यूनियर्स देर्टेड एक बिगवंग थेयरी और जाज लेमेतर ने दिया आखिर क्या है बिगवंग थेयरी इसको में अगले वीडियो में कावर करेंगे वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद